C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है। सफ़ा नंबर उन्नीस। Sabaq-4 नज़्म मेरा प्यारा वतन। नज़्म निगार सीमाब अकबराबादी।
मेरी इज्जत है ये, मेरी दौलत है ये, मेरी अज़मत है ये, मेरी जन्नत है ये, मेरा प्यारा वतन। इसके दरिया बड़े, ताजगी से भरे, बाग फूले फले, लहलहाते हुए, मेरा प्यारा वतन। इसके चश्मे जवां, इसमें नहरें रवां, जंगल और वादियां, इससे अच्छी कहाँ, मेरा प्यारा वतन। ये वतन है मेरा, मैं हूं इस पर फिदा, इस पे रखे खुदा अपनी रहमत सदा, मेरा प्यारा वतन।
सीमाब अकबराबादी। सफ़ा नंबर बीस। एक, लफ्ज़ और मानी।
अज़मत,
बड़ाई।
वतन,
अपना देश।
चश्मे,
चश्मा की जमा, पानी का सोता।
रवां,
बहता हुआ, चलता हुआ, जारी।
वादियां,
वादी की जमा, पहाड़ों के दरमियान की जगह।
फिदा,
कुर्बान।
रहमत,
मेहरबानी।
सदा।
हमेशा। दो, गौर कीजिए।
ये बड़ी प्यारी नज्म है। बच्चे इसे मिलकर कोरस या तराने की शक्ल में भी गा सकते हैं।
नज्म में वतन से मोहब्बत का इजहार किया गया है।
दरिया, बाग, फल, फूल, चश्मे, नहरें, जंगल वगैरह हमारे वतन की खूबसूरती बढ़ाते हैं। नज्म में इन सब का जिक्र किया गया है।
हर शख्स को अपने वतन से मोहब्बत होनी चाहिए। सफ़ा नंबर इक्कीस। तीन, सोचिए, बताइए और लिखिए।
अलिफ, हमारे वतन का क्या नाम है?
बे, नज्म में जन्नत किसे कहा गया है?
जीम, शायर ने अपने वतन के लिए क्या दुआ मांगी है?
दाल, शायर ने नज्म में किन खूबसूरती बढ़ाने वाली चीज़ों का जिक्र किया है? चार, इन मिसरों को पूरा कीजिए।
मेरी खाली जगह है ये,
इसमें खाली जगह रवां,
इसके खाली जगह जवां,
अपनी खाली जगह सदा।
इस पे खाली जगह खुदा।
पाँच, पढ़िए, समझिए और लिखिए।
लड़का,
उस्ताद,
लड़की,
अब्बा,
सुल्ताना,
शेरनी,
सुल्तान,
अम्मा,
शेर,
उस्तानी। इन लफ्ज़ों को अलिफ और बे खानों में दोबारा तरतीब से लिखा गया है।
अलिफ, लड़का,
बे लड़की,
अब्बा,
अम्मा,
सुल्तान,
सुल्ताना,
उस्ताद,
उस्तानी, शेरनी।
शेर।
खाना अलिफ के तमाम लफ्ज़ नर और बे के मादा हैं। नर को मुज़क्कर और मादा को मुअन्निस कहते हैं।
बेजान चीज़ें भी मुज़क्कर और मुअन्निस बोली जाती हैं, जैसे वतन, दरिया, बाग, फूल, जंगल मुज़क्कर हैं और इज़्ज़त, दौलत, जन्नत, नहरें और वादियाँ मुअन्निस हैं।
सफ़ा नंबर 22। इस नज़्म से खानों के मुताबिक पाँच पाँच अल्फाज लिखिए।
मुज़क्कर,
मुअन्निस। छः। इन मिसरों को इशारे के मुताबिक सही तरतीब से लिखिए।
अलिफ, मेरी इज़्ज़त है ये, ताजगी से भरे।
बे, मेरी अज़मत है ये, इसमें नहरें रवां।
जीम, इसके दरिया बड़े, मेरी दौलत है ये।
दाल, इसके चश्मे जवां, मैं हूँ इस पर फिदा।
हे, ये वतन है मेरा, अपनी रहमत सदा।
वाओ, इस पे रखे खुदा, मेरी जन्नत है ये। इशारे के तौर पर अलिफ का मिसरा मेरी इज्जत है ये को मेरी दौलत है ये मिसरे से जोड़ा गया है। इसी तरह सही तरतीब से बाकी के मिसरे लिखिए। सात, वाहिद और जमा अलग अलग लिखिए।
दरिया, वादियाँ, जंगल, चश्मे, नहरें, बाग, फूल, रहमत।
वाहिद, जमा। सफ़ा नंबर तेईस। आठ, यहाँ पर हिंदुस्तान का नक्शा दिया गया है, इसमें रंग भरिए। नौ, खुशखत लिखिए।
इज़्ज़त, वतन, अजमत, ताजगी, लहलहाते।
सफ़ा नंबर चौबीस।
जंगल, वादियाँ।
दस। इस नज्म को पढ़िए और याद कीजिए। इसी के साथ ये Sabaq यहीं पर ख़त्म हुआ। अभी आप सुन रहे थे Sabaq-4 नज्म मेरा प्यारा वतन। समय रिकॉर्डिस्ट बटीलैंग लिंगदोह, समय फनकार परवेज गौहर और शिमाइला परवेज। एडिटिंग हिदायतकार और तख्लीककार विमलेश चौधरी। पेश करदा C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.